इस मेडिसिन का उपयोग जैसे कि अगर किसी के किडनी में पथरी की समस्या है, तब इस समस्या को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा यह मेडिसिन दिया जाता है। या फिर किसी के मूत्र मार्ग में किसी प्रकार का संक्रमण है तो उस संक्रमण की समस्या में यह मेडिसिन दिया जाता है। यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन की समस्या में डॉक्टर यह मेडिसिन मरीज को प्रेस्क्राइब करते हैं। और इस मेडिसिन का उपयोग किस प्रकार की दिक्कत, मरीज को क्या दिक्कत, क्या समस्या, क्या तकलीफ रहता है, या फिर डॉक्टर के द्वारा किस किन किन रोगों में मरीज को क्या क्या बीमारी रहता है, तब डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन मरीज को प्रेस्क्राइब किया जाता है। इस मेडिसिन का डोज क्या होता है, इस मेडिसिन का साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, ये मेडिसिन लेना कैसे होता है, ये मेडिसिन कौन ले सकता है, कौन नहीं ले सकता है, कितने एज से कितने एज तक दिया जाता है, इस मेडिसिन का डोज क्या होता है, इसके बारे में आज हम आपको पूरा डिटेल से हिंदी में जानकारी बताएंगे। चलिए जान लेते हैं ये मेडिसिन काम क्या करता है। जैसे कि अगर किसी के यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन की समस्या है, यानी अगर किसी के मूत्र मार्ग में किसी भी प्रकार की कोई समस्या है तो उस समस्या को ये मेडिसिन जड़ से ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि यह किसी के मूत्र मार्ग में किसी प्रकार की पथरी की समस्या है तो उस पथरी की समस्या को भी ये जड़ से ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि यदि किसी के किडनी में, यानी यदि किसी के किडनी में पथरी है, आपने देखा होगा जब किसी के किडनी में पथरी की समस्या रहता है तो उस पथरी की समस्या की प्रॉब्लम यानी जो पथरी है उसको उसे शरीर से बाहर निकालने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है। ये मेडिसिन काफ़ी अच्छा मेडिसिन होता है, डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन काफ़ी ज़्यादा प्रेस्क्राइब किया जाता है। गुर्दे में पथरी की समस्या हो या फिर मूत्र मार्ग में संक्रमण की समस्या हो या फिर मूत्र मार्ग में किसी भी कारण से पथरी की समस्या हो तो इन सारी समस्याओं को ये मेडिसिन जड़ से ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि यदि किसी के यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन की समस्या रहती है तो इसमें क्या होता है, आपने देखा होगा कि जब वो पेशाब करने के लिए जाएगा तब उसका पेशाब रुक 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 करके आएगा, यानी पेशाब उसका बूंद बूंद में करके आएगा। पेशाब करते टाइम काफ़ी ज़्यादा जलन की समस्या रहेगी, भभक के जैसा महसूस होगा और उसका जो यूरिन है उसमें से काफ़ी गंदी स्मेल आएगी। तो इन सारी समस्याओं को ये जो मेडिसिन है जड़ से ठीक करने का काम करता है। डॉक्टर के भी द्वारा ये मेडिसिन काफ़ी ज़्यादा प्रेस्क्राइब किया जाता है। और जैसे कि यदि आपके पथरी किडनी में हो या फिर हम कह सकते हैं कि आपके गुर्दे में हो या फिर मूत्र मार्ग में यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन यानी मूत्र मार्ग में अगर आपकी पथरी की समस्या है तो ये मेडिसिन काम क्या करता है, जो आपकी पथरी का साइज़ है ना उसे ये धीरे धीरे कम करता है, यानी उस पथरी को ये तोड़ने का काम करता है और ये पथरी की जो आकार है वो धीरे धीरे कम हो जाता है। फिर आपका जो पथरी है ये आपके यूरिन के रास्ते बाहर निकल जाता है। तो ये मेडिसिन काफ़ी अच्छा होता है पथरी की समस्या को ये एक प्रकार से जड़ से ख़त्म करने का, यानी जड़ से ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि यदि आपके किडनी में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया हो या फिर आपके मूत्र मार्ग में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया हो तो इन सारी समस्याओं में ये मेडिसिन डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। और जैसे कि यदि आपके किडनी में किसी प्रकार का कोई इन्फेक्शन रहेगा तो उसमें आपको क्या क्या दिक्कत देखना पड़ेगा, जैसे कि पेशाब करते टाइम काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या रहना, पेशाब रुक रुक के आना, पेशाब करते टाइम एक प्रकार से ऐंठन के जैसा महसूस होना, भभक के जैसा महसूस होना, आपका जो यूरिन है यानी जो पेशाब है उसमें अजीब तरीके की स्मेल आना, तो इन सारी समस्याएं अगर रहता है तब डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन मरीज को प्रिस्क्राइब किया जाता है। और ये मेडिसिन छोटी आंत और बड़ी आंत दोनों के लिए काफ़ी अच्छा है, यानी ये दोनों छोटी आंत और बड़ी आंतों को ये प्रॉपर रूप से एक तरीके से मेंटेन बनाने का काम ये मेडिसिन करता है। और ये मेडिसिन आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को भी एक तरीके से प्रॉपर ठीक करने का काम ये मेडिसिन करता है। जैसे कि अगर आपका डाइजेस्टिव सिस्टम ठीक रहेगा तो आप खाना खाएंगे या कुछ भी खाएंगे तो बराबर पचेगा, या फिर आपको भूख नहीं लगता है कभी कभी अगर आपका डाइजेस्टिव सिस्टम प्रॉपर रूप से वर्क नहीं करेगा, तो इन सारी समस्याओं को ये मेडिसिन है ना जो ये जड़ से ठीक करने का काम करता है। और ये मेडिसिन आपके इम्यूनिटी सिस्टम को भी बूस्ट करने का काम ये मेडिसिन करता है। चलिए अब हम आपको इस मेडिसिन के डोज के बारे में बताते हैं। इस मेडिसिन का डोज डॉक्टर के द्वारा किस प्रकार से निर्धारित करके खाने के लिए बताया जाता है। जैसे कि जो मेडिसिन का डोज होता है ये डॉक्टर के द्वारा मरीज की एज, उसके बॉडी वेट, उसकी उम्र और उसकी दिक्कत और उसकी समस्या को देखते हुए डॉक्टर इस मेडिसिन का डोज है जो निर्धारित करके लेने के लिए बताते हैं अपने एक्सपीरियंस के अनुसार। जैसे कि जो एडल्ट में इस मेडिसिन का डोज होता है वो डॉक्टर के द्वारा एक गोली सुबह और एक गोली शाम को लेने के लिए बताया जाता है। जैसे कि जो इस मेडिसिन का डोज होता है ये डॉक्टर मरीज़ की एज, बॉडी वेट के अनुसार इस दवा का डोज घटा बढ़ा करके भी देते हैं। चलिए अब हम आपको बताते हैं इस दवा का क्या क्या साइड इफ़ेक्ट होता है। जैसे कि इस दवा का कोई भी खास साइड इफ़ेक्ट नहीं देखा गया है, बट अगर ये दवा आप ओवर डोज की मात्रा में लेंगे तो आपको साइड इफ़ेक्ट हो सकता है। जैसे कि आपको ड्रिंक, अगर आपने ड्रिंक किया है तो आपको ये दवा बिल्कुल नहीं लेना है। अगर आप इन सारी समस्याओं में अगर ये दवा ओवरडोज लेते हैं या फिर ड्रिंक करने के बाद में ये दवा लेते हैं तब आपको नींद की समस्या हो सकती है, आपके पेट में दर्द हो सकता है, आपको नोजिया की समस्या हो सकती है, आपको वोमिटिंग की समस्या हो सकती है। इसके अलावा यदि आपको और कोई दिक्कत और कोई समस्या है तो एक बार अपने डॉक्टर या pharmacist के पास आप जाएं, आप अपनी दिक्कत परेशानी बताएं, उसके बाद में कोई भी दवा कोई भी मेडिसिन लें। कभी भी आप कोई भी दवा कोई भी मेडिसिन खुद से उपयोग ना करें।